तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का जो दरख्शा का किताब है उसके पहले दो चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, यानी कि शुरुआत का जो दो चैप्टर है, पहला और दूसरा, इन दोनों चैप्टर को मात्र आज के इस एक वीडियो में हम लोग पूर्ण रूप से कंप्लीट कर लेने वाले हैं। तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक ही वीडियो में आप लोगों को दो चैप्टर कंप्लीट मिल रहा है, तो इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है। तो सबसे पहले तो आप लोग वीडियो को स्टार्टिंग में ही लाइक कर दें और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तो कमेंट में लिख कर बताइएगा। और अगर आप लोगों को लग रहा है कि मतलब कि जो कुछ भी बोर्ड पर लिखा हुआ है वो धुंधला मतलब दिखाई दे रहा है तो आप लोग वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। और मैं थोड़ा स्लो ही पढ़ाऊँगी क्योंकि आप लोग जानते हैं रमज़ान का भी महीना चल रहा है और रोज़ा रख कर उतना फास्ट बोला भी नहीं जाता है। तो आप लोग को लग रहा है कि मैं अभी स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो की स्पीड बढ़ा भी सकते हैं। यूट्यूब ने सभी तरह के फीचर्स दे रखे हैं। तो वीडियो के कोने में थ्री डॉट आता है, आप लोग थ्री डॉट पर क्लिक करें और स्पीड बढ़ाने और घटाने दोनों का ऑप्शन आता है। तो अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो स्पीड घटा भी सकते हैं, और अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग स्पीड बढ़ा भी सकते हैं। जूम आउट जूम इन कर भी कर भी देख सकते हैं, यानी कि कोई भी चीज़ अगर आप लोग को जूम करके देखना है तो जूम जूमिंग करने का भी सिस्टम दिया है यूट्यूब ने, तो आप लोग जूम भी कर सकते हैं। क्वालिटी बढ़ा लीजिए, अगर धुंधला दिख रहा है तो चार सौ अस्सी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखिए, एकदम साफ साफ बोर्ड पर लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है ना। तो ये मैं आप लोग को पहले ही स्टार्टिंग में ही बता दे रही हूँ। और आज के इस वीडियो में हम लोग जो दोनों चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं ये आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये आप लोगों को मैं बताते चलूँगी और आप लोग हर एक पॉइंट को नोट करते चलिएगा, अपने माइंड में फिट करते चलिएगा। बहुत ही आसान है, ज़्यादा टफ समझने की ज़रूरत नहीं है। देखिए टेंथ क्लास का जो उर्दू का दरख्शा का किताब है उसका पहला चैप्टर है Hamd khudae azojal. हमद किसे कहते हैं, यानी कि पहला चैप्टर हमद है, हमद किसे कहते हैं हम लोग जानेंगे। और दूसरा चैप्टर है Bhabhi jaan जो कि Afsana है, तो Afsana किसे कहते हैं ये भी हम लोग जानेंगे। और राइटर, देखिए जितना चैप्टर से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है उतना राइटर से यानी कि लेखक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो लेखक के बारे में डिटेल्स मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। सबसे पहले हम लोग लेखक के बारे में समझेंगे और उसके बाद से हम लोग चैप्टर को समझेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. तो सबसे पहला चैप्टर समझते हैं, उसके बाद से मैं सेकंड चैप्टर पढ़ाऊंगी। Hamd khudae azojal. हमद किसे कहते हैं सबसे पहले ये समझिए। देखिए हमद वैसी कविता जिसमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की गई हो, उस तरह की कविता, उस तरह की नज़्म को कहा जाता है क्या, हमद। कविता को उर्दू में कहा जाता है नज़्म, याद रखिएगा। तो वैसे वैसा नज़्म जिसमें सिर्फ और सिर्फ खुदाए वहदे ला शरीक की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई हो, यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई हो, तो उस तरह की नज़्म, उस तरह की कविता को कहा जाता है क्या? हम्द। ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को हम्द समझ में आ गया होगा। तो इसी वजह से जो आप लोगों का टेंथ क्लास का उर्दू का दरख्शा का किताब है ना, उसकी स्टार्टिंग हम्द से की गई है, यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए की गई है। आप लोग जानते हैं कि किसी भी काम की शुरुआत अल्लाह का यानी कि खुदा का नाम लेकर ही की जाती है। उसी तरीके से यहाँ पर आप लोग के उर्दू के दरख्शा की बुक की शुरुआत जो की गई है वो अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करते हुए की गई है, यानी कि हम्द से की गई है। ठीक है, तो हम्द का मतलब क्या, वैसे ही वैसा नज़्म जिसमें सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ तौसीफ़ बयान की गई हो, उस तरह के नज़्म को हम लोग हम्द कहते हैं। और ये जो हम्द है इसका नाम है Hamd khudae azojal. ठीक है, यानी कि उस खुदा की तारीफ़ जो बड़ा ही रहम करम वाला है, ठीक है ना, इस इस दो जहाँ का खालिक है, यानी कि इस दो जहाँ को बनाने वाला खुदा है, तो उसकी तारीफ़ इस हम्द में की गई है। इसी वजह से इस हम्द का, इस चैप्टर का टाइटल क्या दे दिया गया है, Hamd khudae azojal. ठीक है ना। तो इस हम्द यानी कि इस चैप्टर के जो राइटर है इनके बारे में भी ज़रा जान लीजिए। इस हम्द के लिखने वाले हैं शबनम कमाली, यानी कि जो चैप्टर है इसके राइटर कौन है, लेखक कौन है, शबनम कमाली। लेखक को उर्दू में कहा जाता है मुसन्निफ़, याद रखिएगा। क्या कहते हैं उर्दू में, मुसन्निफ़ कहते हैं। अच्छा, एक और ज़रूरी बात मैं आप सभी लोगों से करना चाहती हूँ, जैसा कि आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मैम हमको तो उर्दू लिखना पढ़ना नहीं आता और हम टेंथ में आ गए हैं और हमारा एग्ज़ाम 2025 में होने वाला है, तो कुछ बता दीजिए। तो देखिए, मैं यहाँ पर आप सभी लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग को उर्दू लिखना पढ़ना नहीं आता तो सीख सकते हैं ना आप लोग। अभी आप लोग के एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा समय है, एक साल अभी समय है, अभी मार्च चल रहा है और अगले साल फरवरी में आप लोग का एग्ज़ाम है, तो अभी आप लोगों के पास बहुत लंबा समय है, तो आप एक दो महीना निकाल कर सीख लीजिए। और कैसे सीखेंगे, मैं आप लोगों को उर्दू एकदम ज़ीरो स्टार्टिंग से सिखाई हूँ पढ़ना लिखना। यूट्यूब पर आप लोग सर्च कीजिए उर्दू फॉर बिगनर्स, ठीक है, या फिर उर्दू कैसे सीखे भाई muskaan mam, मतलब जिस भी तरीके से होके, जैसे ही आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर उर्दू फॉर बिगनर्स तो हमारा वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। या फिर इसी चैनल के playlist वाले सेक्शन में चले जाइए, लोगो दिख रहा है ना, लोगो पर जैसे ही क्लिक करेंगे होम पेज खुल जाएगा और playlist वाले सेक्शन में चले जाएंगे और स्क्रॉल करते हुए नीचे जाएंगे तो वहाँ पर आप लोगों को एक playlist दिखेगा उर्दू फॉर बिगनर्स का। मतलब कि उर्दू फॉर बिगनर्स उस playlist का नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि जो लोग बिगनर्स हैं, उर्दू बिल्कुल भी नहीं जानते हैं, उन्हीं के लिए वो उर्दू है, यानी कि उर्दू एकदम स्टार्टिंग से पढ़ाया गया है। तो उर्दू फॉर बिगनर्स playlist का नाम है, उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर 40 वीडियो आप लोगों को मिलेंगे, ठीक है ना। तो 40 वीडियो अगर आप लोग देख लेते हैं तो समझिए कि आप लोगों को उर्दू लिखना पढ़ना सब कुछ आ जाएगा। और यहाँ तक कि वो 40 वीडियो देखने के बाद आप उर्दू पढ़ना लिखना क्या, दूसरों को उर्दू पढ़ाना लिखाना भी सिखा देंगे। जी हाँ, उससे पढ़ना पढ़ाना सब कुछ सीख सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में वहाँ पर मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से एकदम ज़ीरो लेवल से अलिफ बे पे करके उर्दू पढ़ाई हूँ। तो उर्दू फॉर बिगनर्स का playlist है, वहाँ पर 40 वीडियो है, 40 वीडियो एक एक करके देख लीजिएगा। हो सके तो एक दिन में एक वीडियो देखिए, इस तरह चालीस दिन में चालीस वीडियो देख लीजिए, नहीं तो एक दिन में दो वीडियो देखिए, मतलब जिस भी तरीके से ओके। अगर आप लोग चालीस वीडियो देख लेते हैं तो समझिए कि आप लोगों को एकदम उर्दू ज़बरदस्त तरीके से उर्दू आप लोग पढ़ना लिखना सीख जाएंगे और यहाँ तक कि दूसरों को भी आप लोग पढ़ा सकते हैं। इतना ज़बरदस्त अंदाज में वहाँ पर मैं उर्दू पढ़ाई हूँ, ठीक है। तो आप लोग उर्दू फॉर बिगनर्स का Playlist देख लीजिएगा ज़रूर और उर्दू पढ़ना लिखना सीख जाइएगा, ठीक है। और तब आप लोग के लिए आसान हो जाएगा मैट्रिक का एग्ज़ाम देना। चलिए, तो अब यहाँ पर हम लोग चैप्टर की बात करते हैं। Hamd khudae azojal, इस चैप्टर के जो राइटर है वो शबनम कमाली है। शबनम कमाली क्या है? राइटर यानी कि मुसन्निफ़। राइटर लेखक को उर्दू में क्या कहा जाता है? मुसन्निफ़ कहा जाता है, याद रखिएगा। तो मुसन्निफ़ हो गए शबनम कमाली। तो शबनम कमाली के बारे में थोड़ा डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है, इनके बारे में जानना ज़रूरी है कि इनकी पैदाइश कहाँ हुई, इनका रियल नेम क्या है, क्योंकि राइटर से क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि मुसन्निफ़ से क्वेश्चन ना पूछे। भले ही चैप्टर से कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं लेकिन मुसन्निफ़ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है मुसन्निफ़ पर। तो समझते हैं शबनम कमाली का जो रियल नेम है, असल नाम, वो है मुस्तफ़ा रज़ा और इनका ताल्लुक़ रियासत बिहार से है, यानी कि इनका संबंध जो है ना वो बिहार राज्य से है। इनकी पैदाइश 22 जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को हुई थी पोखरेरा ज़िला सीतामढ़ी के, यानी कि बिहार का जो ज़िला सीतामढ़ी है, सीतामढ़ी ज़िला के पोखरेरा नाम के जगह पर शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी और इनका ताल्लुक़ रियासत बिहार से है। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था आप लोग के एग्ज़ाम में कि शबनम कमाली का ताल्लुक़ किस रियासत से है, तो ऑप्शन में दिया था रियासत बिहार। तो ऑप्शन नंबर जिस भी ऑप्शन में रियासत बिहार दिखाई दे तो उसको धीरे से टिक कर देना है अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और हालांकि इस तरह से भी एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि शबनम कमाली का असल नाम क्या है, तो बताइए रियल नेम क्या है? मुस्तफ़ा रज़ा। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को दिखाई दे धीरे से टिक करना है। जितना आसान हो सके उतना आसान बनाकर मैं आप लोगों को उर्दू पढ़ाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है ना। तो इतना मेहनत किया जाता है आप सभी लोगों के लिए, तो लाइक तो बनता है। वीडियो को इस बात पर लाइक ना करें, शेयर वगैरह ना करें तो थोड़ा सा दुख होता है कि चलो मैं आप सभी लोगों के लिए इतना मेहनत कर रही हूँ तो आप लोग लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग पढ़ें, पढ़ें ताकि आप लोगों का एग्ज़ाम ज़बरदस्त जाए और आप टॉप ऑफ the best बने। और शबनम कमाली का तखल्लुस जो है ना वो है शबनम, याद रखिएगा। तखल्लुस किसे कहते हैं? तो तखल्लुस शायर जो होते हैं ना वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं उसी एक ख़ास नाम को कहा जाता है तखल्लुस। जैसे मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है? गालिब। वो वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में नाम, एक ख़ास नाम यूज़ करते थे, गालिब। तखल्लुस से पता चलता है कि शेर व शायरी किसके द्वारा लिखी गई है।
तो अगर आप लोग मिर्ज़ा गालिब की शायरी पढ़ेंगे तो लास्ट में आप लोग को गालिब देखने को मिलेगा। तो गालिब से पता चलता है कि जो शायरी लिखी गई है मिर्ज़ा गालिब के द्वारा लिखी गई है। उसी तरीके से शबनम कमाली का जो तखल्लुस है वो है शबनम, यानी कि ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं उसका नाम क्या है? शबनम। इनका तखल्लुस है शबनम, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अब देखिए इनकी पांच नातिया शायरी के मजमुआ का नाम दिया गया है, यानी कि नातिया शायरी का किताब का नाम। मजमुआ का मतलब क्या होता है? किताब। तो नातिया शायरी के मजमुआ यानी कि किताब का नाम दिया गया है यहाँ पर पांच। पहला है अनवार अकीदत, दूसरा है रियाज़ अकीदत, तीसरा है ज़ियाए अकीदत, चौथा है फ़िरदौस अकीदत, पाँचवा है सोहबाए अकीदत। तो ये पांच किताब का नाम है, याद रखिएगा। यहाँ पर सब्जेक्टिव से यहाँ से सब्जेक्टिव से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि शबनम कमाली जो है ना उनकी पांच नातिया शायरी के मजमुआ का नाम बताइए, या फिर यहाँ से इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं कि शबनम कमाली के किसी पांच मजमुआ का नाम बताइए। डायरेक्ट मजमुआ, नातिया शायरी का मजमुआ नहीं, सिर्फ मजमुआ कहता है। तो आप लोगों को पांच मजमुआ यानी कि किताब का नाम बता देना है, एक एक करके यहाँ पर लिख दी हूँ। और क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा गया है सब्जेक्टिव क्वेश्चन में कि शबनम कमाली के किसी तीन शायरी मजमुआ का नाम बताइए, यानी कि तीन मजमुआ का नाम बताना है आप लोगों को। तो यहाँ पर पांच दिया है, इसमें से किसी तीन का नाम आप लोग लिख कर चले आइएगा। तो यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए शबनम कमाली के बारे में, यानी कि ये जो हमद है इस हमद के राइटर शबनम कमाली थे, मुसन्निफ़ शबनम कमाली थे। इनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था यहाँ पर मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और आप लोगों को बता भी दी। बस इतना ही आप लोगों के बारे, मतलब इतना ही आप लोगों को शबनम कमाली के बारे में जानना है। अब चलिए हम लोग इस चैप्टर, जो सबसे पहला चैप्टर है Hamd khudae azojal, इसको समझते हैं कि आखिर ये जो हमद है ये किस तरह, मतलब कितने खूबसूरत अंदाज़ में शबनम कमाली लिखे हैं और उसका मतलब क्या हुआ। यानी कि अब मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा देती हूँ। राइटर के बारे में कुछ भी नहीं भूलना है, एक भी पॉइंट नहीं भूलना है। शबनम कमाली का रियल नेम, उनका ताल्लुक़, तखल्लुस, पैदाइश ये और उनका मजमुआ, ये याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो अब हम लोग चैप्टर को पढ़ते हैं। देखिए, Hamd khudae azojal, यानी कि उस खुदा की तारीफ़ जो बहुत ही रहम करम वाला है, ठीक है। तो ये हमद लिखा गया है। देखिए स्टार्टिंग कितनी ज़बरदस्त है कि खालिक़ दो जहाँ है तू इस ज़ुल जलाल है, यकता है तेरी ज़ात पाक आली वो बेमिसाल है। यानी कि ये जो लाइन लिखे हैं शबनम कमाली इस हमद में, इस शेर का मतलब ये हुआ, इस लाइन का मतलब ये हुआ कि खालिक़ दो जहाँ है तो इस ज़ुल जलाल है, यानी कि कि ये खुदा को बोल रहे हैं कि ए खुदा तू ही इस दो जहाँ का खालिक है, तू बड़ा ही रहम और करम वाला है, तू ज़ुल जलाल है, यकता है तेरी ज़ात पाक आली व बेमिसाल है। यानी कि या खुदा तेरी ज़ात पाक सब एक है, तू आली भी है और तू बेमिसाल भी है, तेरे जैसा इस दुनिया में कोई नहीं, तेरे ही बाब फैज़ से मिलता है दो जहाँ को रिज़्क, सबकी हयात मौत का मौला तुझे ख़याल है। यानी कि बोल रहे हैं यहाँ पर शबनम कमाली कि ए खुदा तेरे ही करम से इस दो जहाँ को रिज़्क मिलती है, यानी कि रोज़ी रोटी खाने पीने को मिलता है, और सबकी हयात व मौत का मौला तुझे ख़याल है, यानी कि सबकी ज़िंदगी और मौत का मौला तुझे ही ख़याल है, यानी कि कब किसको मौत देनी है और कब किसको ज़िंदगी देनी है, इस चीज़ का जो डिसीज़न है या खुदा तेरे ही हाथ में है। तू जब चाहे किसी को ज़िंदा कर सकता है और जब चाहे तो किसी को मार सकता है। कुदरत ख़ास का तेरी अक्स है बज़्म कायनात, कौन व मकाम जलवगर तेरा ही एक जमाल है। यानी कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस दो जहाँ में, इस पूरे कायनात में या खुदा तेरे ही कुदरत का अक्स झलकता है, मतलब कि कुदरत का अक्स झलकता है, मतलब तेरा ही अक्स झलकता है। जिधर देखो इस दुनिया में जो भी चीज़ें दिखाई देती हैं उन सभी चीज़ों में या खुदा तेरा ही अक्स झलकता है। कौन व मकाम जलवगर तेरा ही एक जमाल है, मतलब इस दुनिया में हर जगह या खुदा तेरा ही जलवा दिखाई देता है, तेरा ही हर जगह करिश्मा दिखाई देता है। काम कायम है तेरे हुक्म से आज भी नज़्म ज़िंदगी, तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी महाल है। यानी कि बोल रहे हैं यहाँ पर शबनम कमाली कि या खुदा तेरे ही हुक्म से आज भी ये जो ज़िंदगी है ये कायम है, तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी महाल है, यानी कि तेरे बिना ये ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं, मतलब कि आज भी मैं ज़िंदा हूँ, आज भी सभी लोग ज़िंदा है, तो या खुदा तेरे ही हुक्म से। साहब अक्ल व फ़हम को नाज़ है तेरी ज़ात पर, नाम से तेरे दो जहाँ वाकिफ़ हाल वकाल है। यानी कि यहाँ पर शबनम कमाली कह रहे हैं कि जो साहब अक्ल व फ़हम है, यानी कि जो समझदार लोग हैं, जो पढ़े लिखे हैं, उनको तेरी ज़ात पर नाज़ है, नाम से तेरे दो जहाँ वाकिफ़ हाल वकाल है। नहीं तो इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो तेरे नाम से तो वाकिफ़ हैं, लेकिन तेरा मर्तबा बहुत ही कम लोग समझते हैं। सिर्फ वही लोग समझते हैं जो साहब अक्ल व फ़हम है, जिनके अंदर बुद्धि है, जो साहब अक्ल व फ़हम है, यानी कि जो समझदार है, जो पढ़े लिखे हैं, जो तेरी ज़ात को समझते हैं और उनको तेरी ज़ात पर नाज़ है। लेकिन इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ तेरे नाम से वाकिफ़ है, यानी कि सिर्फ तेरे नाम को जानते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लिखा गया है, शबनम कमाली लिखे हैं कि लाख बरस अगर कोई Hamd व सना तेरी करे, हो सके हक अदा तेरा मुमकिन नहीं मुहाल है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि या खुदा अगर कोई लाख बरस भी तेरी Hamd व सना करे ना, यानी कि तेरी तारीफ़ करे, Hamd व सना करे, तो हो सके अदा, हक अदा तेरा मुमकिन नहीं मुहाल है, यानी कि लाख बरस Hamd व सना करने के बावजूद भी तेरा हक अदा नहीं किया जा सकता। ठीक है, जुल्मत दहर में हमें नूर सहर की है तलाश, लुत्फ़ व करम की एक नज़र मौला ये अर्ज़ हाल है। यानी कि यहाँ पर शबनम कमाली कह रहे हैं कि इस जुल्मत दहर में, ठीक है, नूर सहर की तलाश है, या खुदा ये जो दुनिया है जुल्मत दहर है, इस दुनिया में तेरे ही नूर सहर की तलाश है, तेरे ही एक करम, तेरे ही एक नूर की तलाश है, लुत्फ़ व करम की एक नज़र मौला ये अर्ज़ हाल है। यानी कि यहाँ पर बोल रहे हैं शबनम कमाली कि इस जुल्मत दहर में नूर सहर की मुझे तलाश है और एक नज़र मुझ पर भी दौड़ा दे मेरे मौला, मुझ पर भी तू रहम कर, करम कर, मकसद नेक में सदा कर दे हमें तू कामयाब, तेरे हुजूर ख़ास में अपना यही सवाल है। यानी कि बोल रहे हैं कि मेरे, मेरा जो नेक मकसद है, या खुदा मेरे नेक मकसद में मुझे तू कामयाब कर दे, मैं जो कुछ भी बनना चाहता हूँ, मैं जो कुछ भी करना चाहता हूँ मेरे नेक मकसद में, या खुदा तू मुझे कामयाब कर दे, तेरे हुजूर ख़ास में अपना यही सवाल है। यानी कि मैं तुझसे यही दुआ करता हूँ, मैं तुझसे यही अर्ज़ करता हूँ कि या खुदा तू मुझे मेरे नेक मकसद में कामयाब कर दे। शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज़ बंदगी, फ़िक्र व तलब की राह में आज यह पायमाल है। अब देखिए ये लास्ट लाइन है, और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि शायर अब शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते हैं उसको क्या कहते हैं, तखल्लुस कहते हैं। और शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है, शबनम। तो यहाँ पर ये जो लास्ट लाइन है देखिए इसमें अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं, क्या लिखे हैं कि शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज़ बंदगी, यानी कि शबनम, शबनम बेनवा है ना, यानी कि ये क्या है, तखल्लुस है, इसी को कहा जाता है तखल्लुस। अब ये Hamd को जो भी पढ़ेगा और लास्ट में ये लाइन है शबनम बेनवा, तो इस शबनम से पता चलेगा कि ये जो Hamd लिखा गया है ये शबनम कमाली द्वारा लिखा गया है। तो I hope आप लोगों को अब और भी बेहतरीन ढंग से समझ में आ गया होगा। पहले तो समझ में आ ही गया था, लेकिन अब एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। तो ये है, इसी को क्या कहते हैं, तखल्लुस कहते हैं। शबनम कमाली यहाँ पर अपना तखल्लुस शबनम यूज़ किए हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज बंदगी, फ़िक्र तलब की राह में आज ये पायमाल है, ठीक है। ये लास्ट लाइन है और इसके ज़रिए मतलब इस लाइन में जो है शबनम कमाली कह रहे हैं कि शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज बंदगी, यानी कि बोल रहे हैं कि या खुदा ये जो शबनम है, यानी कि अपने आप को कह रहे हैं ये जो शबनम है ये खामोश है और तू इसे तरक्की की ज़िंदगी दे दे। फ़िक्र व तलब की राह में या खुदा तुझसे यही मैं दुआ करता हूँ, तुझसे यही अर्ज़ करता हूँ कि मुझे मे-, मेरे नेक मकसद में कामयाब कर दे और इस शबनम बेनवा को, यानी कि जो शबनम खामोश है, इसको तरक्की की ज़िंदगी दे दे, उरूज ज़िंदगी दे दे, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली ये Hamd कंप्लीट होता है। तो आप लोग देख सकते हैं, मतलब बाकी जितने भी लाइन थे सभी इस Hamd के जितने भी लाइन थे स्टार्टिंग में, उसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई है और लास्ट लाइन में जो है ना शबनम कमाली अल्लाह ताला से दुआ किए हैं अपनी तरक्की की, यानी कि वो कह रहे हैं कि या खुदा तू मुझे अप-, मेरे नेक मकसद में कामयाब कर दे, यानी कि लास्ट में अल्लाह ताला से वो दुआ भी मांगे हैं, तारीफ़ करते गए हैं, तारीफ़ करते गए हैं और लास्ट में आकर दुआ मांग लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली पहला चैप्टर कंप्लीट होता है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे चैप्टर की तरफ जिसका नाम है Bhabhi jaan, और ये एक Afsana यानी कि कहानी है। Afsana किसे कहते हैं? किस्सा और कहानी को ही कहा जाता है Afsana. तो Bhabhi jaan ये जो चैप्टर है ये एक Afsana है और इसके राइटर यानी कि मुसन्निफ़ कौन है, वो है सोहैल अज़ीम आबादी। याद रखिएगा मुसन्निफ़ का नाम क्या है, सोहैल अज़ीम आबादी। तो सबसे पहले हम लोग सोहैल अज़ीम आबादी के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है वो सभी डिटेल्स को समझ लेंगे, पढ़ लेंगे और उसके बाद से मैं आप लोगों को ये जो Bhabhi jaan का Afsana है ना, कहानी, इसको आप लोगों को पढ़कर बताऊंगी, जो कि एकदम ज़बरदस्त ये कहानी है। सुनिएगा ज़रूर, आप लोग बने रहिए और लास्ट तक पूरा वीडियो को देखिए बिना स्किप किए, ठीक है। और वैसे भी आप लोगों को ये चैप्टर कंप्लीट ही करना है, तो बिना स्किप किए पूरा एकदम स्टार्टिंग से लेकर अंत तक वीडियो को आप लोगों को देखते रहना है, ठीक है। तो समझते हैं सबसे पहले सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में। देखिए, इनका रियल नेम यानी कि जो असल नाम है वो है मुजीबुर रहमान। सुहैल अज़ीमाबादी का रियल नेम क्या है? मुजीबुर रहमान। और इनका तखल्लुस है सुहैल। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि सुहैल अज़ीमाबादी के बचपन का नाम क्या है, असल नाम नहीं, बचपन का नाम। तो ऑप्शन में दिया था मुजीबुर रहमान, तो मुजीबुर रहमान ही होगा। बचपन का नाम बोलिए या फिर रियल नेम बोलिए, बात एक ही है। तो सुहैल अज़ीमाबादी का रियल नेम या फिर बचपन का नाम मुजीबुर रहमान। और इनका तखल्लुस क्या था? सुहैल। शबनम कमाली का तखल्लुस शबनम और सुहैल अज़ीमाबादी का तखल्लुस सुहैल। और पैदाइश इनकी हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को पटना में, यानी कि उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में ही पटना में इनकी पैदाइश हुई थी। और इनका ख़ानदान जो था वो ज़मींदार ख़ानदान था। परवरिश इनकी नानीहाल में हुई, क्योंकि जब ये इनकी पैदाइश हुई थी तो छोटे थे तभी आप यूँ कह सकते हैं कि इनके वालिद और वालिदा यानी कि वालिदैन का इंतकाल हो गया था, तो फिर इनकी परवरिश नानीहाल में हुई थी। लेकिन हाँ, इनका आबाई वतन जो था ना वो शाहपुर भदौल था, पटना में ही, पटना में ही जगह का नाम है शाहपुर भदौल। तो इनका ये आबाई वतन था। आबाई वतन का मतलब क्या, मूल निवासी वहीं के थे, शाहपुर भदौल के, ठीक है। भले ही मतलब कि इनकी परवरिश नानीहाल में हुई थी और यहाँ तक कि इब्तदाई तालीम जो हुई थी ना इनकी, वो इनके नानीहाल का ही एक मदरसा था, वहीं पर ये इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा लिए थे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सुहैल अज़ीमाबादी की पैदाइश उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में पटना में हुई थी। इनकी परवरिश नानीहाल में हुई क्योंकि इनके वालिद वालिदा का इंतकाल हो गया था बचपन में ही, तो ये नानी नानी के घर चले गए, नानीहाल में इनकी परवरिश हुई। और जो भी शुरुआती शिक्षा थी वो इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा वो अपने नानीहाल के मदरसे से ही लिए। और फिर इनका आबाई वतन कहाँ है तो शाहपुर भदौल, जो कि पटना में ही था। आगे बढ़ते हैं, इब्तदा शायरी से की लेकिन Afsana निगारी की तरफ माइल हुए, यानी कि सुहैल अज़ीमाबादी जो है ना लिखने की शुरुआत शायरी से की है। वो सबसे पहले शायरी लिखा करते थे, लेकिन शायर शायरी लिखने की वजह से इनको उतना मकबूलियत हासिल नहीं हुई, उतना ये फेमस नहीं हुए, तो फिर ये Afsana लिखना स्टार्ट कर दिए, यानी कि कहानी लिखना स्टार्ट कर दिए। और जब ये Afsana लिखे तो इनकी Afsana बहुत ही ज़्यादा मशहूर होने लगी, चारों तरफ फैलने लगी और इनको मकबूलियत हासिल होने लगी। तो फिर ये Afsana निगारी करना स्टार्ट कर दी, यानी कि Afsana लिखना लिखने लगे और Afsana निगारी में काफ़ी मशहूर और मकबूल हुए, ठीक है। तो फिर ये दोबारा अब शायरी की तरफ मुड़ कर भी नहीं देखे, मतलब कि भले ही शुरुआत शायरी से किए थे लेकिन आगे चलकर वो Afsana लिखने लगे और फिर दोबारा उन्होंने मुड़ कर भी नहीं देखा कि मुझे शायरी लिखनी है कि नहीं लिखनी है, वो Afsana लिखते ही चले गए। आगे बढ़ते हैं, ऑल इंडिया रेडियो में ये मुलाजमत भी किए थे, यानी कि नौकरी भी किए थे, और इस वजह से उनको दिल्ली भी मतलब दिल्ली में ही रहना पड़ा था। हालांकि दिल्ली से तर्क करके, दिल्ली को छोड़ करके इनको जाना पड़ा कहाँ? श्रीनगर कश्मीर। मतलब कि ऑल इंडिया रेडियो में ये जो मुलाजमत कर रहे थे, नौकरी कर रहे थे, जिसको जैसे इन्हें दिल्ली रहना पड़ रहा था, तो अब दिल्ली से इनको ट्रांसफ़र कर दिया गया कहाँ पर? तो श्रीनगर कश्मीर में। तो अब ये श्रीनगर कश्मीर जाना पसंद नहीं किए, श्रीनगर कश्मीर नहीं गए और वापस कहाँ आ गए? तो पटना में आ गए, वापस पटना आ गए। यहाँ पर पटना लिखना भूल गई हूँ मैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर एक बार फिर से मैं बता दे रही हूँ, ऑल इंडिया रेडियो में ये नौकरी करते थे और इस जिसको जैसे इनको दिल्ली में रहना पड़ा था और दिल्ली से इनका ट्रांसफ़र हो गया श्रीनगर कश्मीर। तो फिर ये वहाँ पर नहीं गए, वहाँ से वापस आ गए पटना। ठीक है, रोज़नामा अखबार याद याद रखिएगा। हालांकि उन्होंने बहुत सारे रिसाला यानी कि पत्रिका जारी किए थे और इन ये एक रोज़नामा अखबार जिसका नाम था साथी, इसका इजरा भी किए थे। साथी नाम का अखबार ये याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछा गया था कि सुहैल अज़ीमाबादी किस अखबार का इजरा किए, तो ऑप्शन में दिया था साथी, तो सही जवाब साथी ही होगा। धीरे से टिक कर देना है अगर आप लोग के एग्जाम में पूछे थे। उसके बाद से अफसानों की तादाद कितनी है, तो सुहैल अज़ीमाबादी लगभग मतलब तकरीबन आप यूँ कह सकते हैं कि 125 Afsana यानी कि कहानी लिखे थे। टोटल संख्या कितनी है सुहैल अज़ीमाबादी के कहानियों की, तो 125, तकरीबन 125 याद रखिएगा। लेकिन इनकी कहानी के किताबों की संख्या कितनी है, तो तीन, यानी कि ये तीन किताबें लिखे हैं और कहानी कितना लिखे हैं, तो 125, 125 कहानी और कहानी के किताब कितने, तो मात्र तीन। पहला किताब का नाम है चार चेहरे, दूसरा का नाम है अलाव, तीसरा का नाम है आदमी के रूप। अब ये जो पहला किताब है ना चार चेहरे, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा गया था कि सुहैल अज़ीमाबादी का पहला अफसानवी मजमुआ कौन सा है। अफसानवी मजमुआ मतलब क्या, Afsana आप लोग जानते हैं, Afsana का मतलब कहानी और मजमुआ का मतलब किताब, यानी कि Afsana का किताब, कहानी का किताब का नाम क्या है। क्वेश्चन पूछा गया था कि सुहैल अज़ीमाबादी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है, यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम क्या है, तो क्या होगा, चार चेहरे। सुहैल अज़ीमाबादी के पहले कहानी का किताब का नाम है चार चेहरे, दूसरा अलाव, तीसरा आदमी के रूप। ठीक है, और ये जो पहला कहानी का किताब है यानी कि पहला जो अफसानवी मजमुआ है, इसको आज़ादी के बाद प्रकाशित किया गया था। तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा गया है कि सुहैल अज़ीमाबादी का पहला अफसानवी मजमुआ चार चेहरे, इसको कब शाये किया गया, यानी कि कब प्रकाशित किया गया, तो ऑप्शन में दिया रहेगा आज़ादी के बाद, उसको धीरे से टिक कीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पर तो बस इतना ही डिटेल्स दिया गया था। लास्ट में बताया गया है कि सुहैल अज़ीमाबादी का इंतकाल उन्नीस सौ अस्सी में हो गया है, बस इतना ही डिटेल्स दिया गया है सुहैल अज़ीमाबादी के बारे में। तो अब चलिए मैं आप लोगों को ये Bhabhi jaan नाम का चैप्टर है ना, ये पूरी कहानी समझाती हूँ, पूरी कहानी एकदम बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में पढ़ कर बताती हूँ और आप लोग एकदम गौर से ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत ही ये आप यूँ कह सकते हैं इंटरेस्टिंग, बहुत ही मज़ेदार कहानी है। ठीक है ना, तो अब मैं बुक लेती हूँ और इसको एक वन बाई वन करके पढ़ती हूँ। देखिए मैं बुक लेकर इसलिए पढ़ा रही हूँ ताकि एक भी लाइन, एक भी पॉइंट छूटे ना, और जो स्टूडेंट मतलब कि जिनके पास किताब नहीं है, दरख्शा का किताब नहीं है, देख सकते हैं ये दरख्शा का किताब है, तो जिन स्टूडेंट के पास दरख्शा का किताब नहीं है तो उनको कमी महसूस ना हो कि हमारे पास किताब नहीं है, क्योंकि मैं पढ़ कर ही बता दे रही हूँ। तो अब आप लोगों को किताब खरीदने की ज़रूरत ही क्या है, जो भी किताब में लिखा हुआ है वन बाई वन करके मैं पढ़ दे रही हूँ, जिससे फ़ायदा ये है कि जिनके पास किताब भी नहीं होगा वो उनको भी हर एक लाइन का अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या क्या लिखा गया है, ठीक है ना। यानी कि उनको किताब ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और साथ में एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं, यानी कि एक भी लाइन नहीं छूटेगा। तो चलिए अब मैं इस कहानी को पढ़ती हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिएगा एकदम गौर से, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर थोड़ा सा स्टार्टिंग में मैं समझा देना चाहती हूँ, ये जो कहानी है Bhabhi jaan, सुनकर लग रहा है मतलब इसमें किसी की भाभी की कहानी बताई गई है, तो वो भाभी का नाम क्या है, याद रखिएगा रुकैया भाभी। Bhabhi jaan ये जो कहानी है Afsana, इसमें किसी सुनकर लग रहा है ना Bhabhi jaan, टाइटल सुनकर लग रहा है कि इसमें किसी भाभी की ही कहानी बताई गई है। तो जिस भाभी की कहानी बताई गई है उनका नाम क्या है, तो रुकैया, रुकैया भाभी, जो कि इस कहानी का मरकज़ी किरदार है, यानी कि मेन कैरेक्टर, आप यूँ कह सकते हैं हीरोइन, ठीक है। तो Bhabhi jaan जो है इस चैप्टर के, इस Afsana का जो मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर, वो है रुकैया भाभी। और जिसकी ये भाभी हैं उनका क्या नाम है, तो उनका नाम है अख्तर, यानी कि अख्तर की ये भाभी रहती हैं और अख्तर रुकैया भाभी के देवर रहते हैं। क्योंकि अख्तर की ये भाभी है तो ऑब्वियसली बात है कि रुकैया भाभी के ये देवर ही होंगे। एक और ज़रूरी बात यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि ये जो कहानी है ऐसे लिखा गया है जैसे कि अख्तर खुद बता रहे हों रुकैया भाभी के बारे में, क्योंकि अख्तर रुकैया भाभी के साथ रोज़मर्रा की ज़िंदगी को देखे थे। तो इस कहानी को ऐसा लिखा गया है कि लग रहा हो कि अख्तर जो है ना, यानी कि रुकैया भाभी के जो देवर, वो खुद रुकैया भाभी की कहानी बयान कर रहे हैं, खुद रुकैया भाभी के बारे में बता रहे हैं। हालांकि रियल में ये कहानी सुहैल अज़ीमाबादी लिखे हैं, लेकिन यही तो इस कहानी की खूबसूरती है कि लग नहीं रहा है कि सुहैल अज़ीमाबादी लिखे हैं, ऐसा लग रहा है कि अख्तर लिखा है, ठीक है। यही इस कहानी की खूबसूरती है। चलिए मैं पढ़ रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। लिखा है कि जब रुकैया भाभी याद आती हैं तो मेरा सर खुद ब खुद जज्बा एहतराम से झुक जाता है। कौन बोल रहा है? तो अख्तर बोल रहे हैं, क्योंकि सुहैल अज़ीमाबादी कहानी को इसी तरीके से लिखे हैं जैसा लग रहा हो कि अख्तर खुद अपने Bhabhi jaan के बारे में बता रहे हों, उनकी कहानी बयान कर रहे हों, ठीक है। तो यहाँ पर अख्तर लिखे हैं, बोल रहे हैं कि जब रुकैया भाभी याद आती है तो मेरा सर खुद ब खुद जज्बा एहतराम से झुक जाता है और ऐसा महसूस होता है कि जैसे उनकी ज़ात सरापा रोशनी है। उनकी याद के साथ साथ मुझे वह शमा याद आ जाती है जो कलीसा की ऊंची कुर्बान गाह पर जलती और पिघलती रहती है, और जब पादरी इबादत ख़त्म करके कुर्बान गाह से उतर जाता है तो भी वह खामोश ज़ुबान से खुदावंद यीशु मसीह का पैगाम सुनाती रहती है, जो दूसरों का गुनाह गुनाह बख्शवाने के लिए सूली पर चढ़ा दिए गए, मगर वह जो अब तक ज़िंदा है और क़यामत तक ज़िंदा रहेगा और सबको निजात दिलाएगा। रुकैया भाभी की ज़ात में मुझे ऐसी ही शमा मालूम होती है जो जलती और पिघलती रहती है, लेकिन रोशनी फैलाती और कुछ कहे बगैर हर वक्त एक पैगाम सुनाती रहती हैं, ऐसा पैगाम जो अमर है। यानी कि यहाँ पर अख्तर जो है ना अपने भाभी के बारे में बता रहे हैं।
कि रुकैया भाभी की जब भी, भी मुझे याद आती है तो मेरा सर जो है ना ख़ुद ब खुद जज्बा एहतराम से झुक जाता है। ठीक है, यानी कि रुकैया भाभी जो है उनकी ज़ात मुझे एक सरापा रोशनी की तरह दिखाई देती है। वो एक शमा की तरह है, जलते हुए चिराग की तरह, जो कि खुद जलती और पिघलती रहती हैं लेकिन दूसरों को रोशनी देती रहती हैं, रोशनी फैलाती रहती है, यानी कि दूसरों को सुख पहुंचाती रहती हैं। जिस तरीके से कलीसा की ऊंची कुर्बान गाह पर चिराग जलता है, यानी कि शमा जलती रहती है। कलीसा का मतलब क्या? चर्च। आप लोग देखे भी होंगे चर्च को, तो कलीसा चर्च को ही उर्दू में कहा जाता है कलीसा। तो कलीसा की ऊंची कुर्बान गाह पर जिस तरह चिराग जलता है और वो शमा जलती रहती है, पिघलती रहती है, और जब पादरी साहब यानी कि फादर जो है ना वो इबादत ख़त्म करके कुर्बान गाह से उतर जाते हैं तो भी वो जो शमा है वो जलती रहती है और पिघलती रहती है और लोगों को पैगाम सुनाती रहती है यीशु मसीह की। उसी तरीके से यहाँ पर बता रहे हैं अख्तर कि उसी तरीके से हमारी जो भाभी है रुकैया भाभी, वो भी एक जलते हुए शमा की तरह है, जलते हुए चिराग की तरह है, जो कि खुद जलती और पिघलती रहती है लेकिन दूसरों को रोशनी पहुँचाती रहती है। आगे देखिए लिखा गया है कि Bhabhi jaan ने सुबह सवेरे आवाज़ दी। अब यहाँ पर अब कहानी बता रहे हैं अख्तर अपने भाभी की कि भाभी ने सुबह सवेरे आवाज़ दी, खैर तो है शहज़ादे, घोड़े बेचकर सोए हो, चाय ठंडी हो रही है। देखिए Bhabhi jaan का लहजा देखिए, Bhabhi jaan ये अख्तर को बोल रही हैं, यानी कि अपने देवर को बोल रही हैं कि खैर तो हो शहज़ादे, घोड़े बेचकर सोए हो, चाय ठंडी हो रही है। Bhabhi jaan की आवाज़ सुनकर मैं उठ बैठा। अख्तर बोल रहे हैं कि भाभी जब ये बोली कि खैर तो हो शहज़ादे, घोड़े बेचकर सोए हो, चाय ठंडी हो रही है, तो ये बात सुनकर मैं उठ बैठा। वह मुस्कुरा दी और बोली, भाई बात यह है कि ठंडी चाय मुझसे पी नहीं जाती और बच्चों को स्कूल भेजना भी है। भाभी यही तो मुसीबत है आपके साथ, सुबह हुई और उठाकर बैठा दिया, हम लोगों को भी आप तालिब इल्म समझती हैं। यानी कि यहाँ पर जो है Bhabhi jaan बैठ जाती है और कहती है कि भाई बात यह है कि ठंडी चाय मुझसे पी नहीं जाती और बच्चों को स्कूल भी तो भेजना है, इसी वजह से मैं तुमको उठा दी। तो यहाँ पर अख्तर बोले कि भाभी यही तो मुसीबत है आपके साथ, सुबह हुई और आप उठाकर हमें बैठा देती हैं, हम लोगों को भी आप तालिब इल्म यानी कि स्टूडेंट समझती हैं। भाभी बोली तो आज तुम कौन बूढ़े हो चुके हो, भाई उठो जल्दी करो। ठीक है, भाभी बोली यानी कि रुकैया भाभी, भाभी का नाम क्या है? रुकैया भाभी, याद रखिएगा। तो भाभी ने हाथ पकड़ा और बिस्तर से खींच लिया, यानी कि भाभी जो है ना अख्तर जो उनके देवर है उनका हाथ पकड़ी और बिस्तर से खींच ली। मैं ज़मीन पर खड़ा हो गया और वह हंसने लगी। मैं बोला शुक्र है मैं आपका स्टूडेंट नहीं हुआ। ठीक है, तो रुकैया भाभी बोली कि बातें ना बनाओ, चाय ठंडी हो रही है, बच्चे बैठे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर अख्तर क्या बोले, देखिए अख्तर बोल रहे हैं, लेकिन मुझे नींद आ रही है भाभी, रात भर नहीं सो सका हूँ, मैंने एहतजाज करते हुए कहा। तो रुकैया भाभी बोली कि चाय के बाद दूसरी किस्त सो लेना, यानी कि चाय पी लो उसके बाद से दोबारा सो लेना। किस्त का लफ्ज़ सुनकर मैं हंस पड़ा और वह बोली, यानी कि जब ये रुकैया भाभी बोली कि चाय के बाद तुम दूसरी किस्त सो लेना, तो किस्त का लफ्ज़ सुनकर ना अख्तर हंस पड़े, बोल रहे हैं कि मैं हंस पड़ा। और वह बोली, यानी कि रुकैया भाभी बोली कि शायर होकर दाद नहीं देते, क्या लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया है, अगर नवाबान अवध बाकी होते तो इस एक लफ्ज़ के इस्तेमाल पर एक जागीर तो ज़रूर बख्श देते। चलो भाई तुम ज़रा जल्दी करो, इतना ही सही। यानी कि यहाँ पर रुकैया भाभी अपने देवर से कह रही हैं कि शायर होकर दाद नहीं देते, मैंने क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इतना खूबसूरत लफ्ज़ इस्तेमाल की हूँ किस्त, और तुम मेरी तारीफ़ नहीं कर रहे हो, दाद नहीं दे रहे हो, चलो भाई तुम ज़रा जल्दी करो, इतना ही सही। और भाभी खाने के कमरे में चली गई, यानी कि अख्तर बता रहे हैं कि ये बोलकर भाभी जो है ना खाने के कमरे में चली गई। और जब थोड़ी देर में मैं मेज़ पर पहुंचा तो बच्चे चाय ख़त्म कर रहे थे। नन्ही रेहाना बोली, यानी कि जब ये उठे और चाय पीने के लिए गए तो क्या देखे अख्तर कि बच्चे, यानी कि रुकैया भाभी के जो बच्चे हैं वो चाय ख़त्म कर रहे हैं। और नन्ही रेहाना, यानी कि नन्ही रेहाना कौन है, तो रुकैया भाभी की बेटी है, याद रखिएगा, रुकैया भाभी की बेटी का नाम क्या है, रेहाना। तो नन्ही रेहाना बोली, चचा जान हम लोग चाय ख़त्म कर चुके हैं, अब आप हमारी जूठी चाय पीजिए। <laughs> उसके बाद से वो लोग चले गए। स्कूल की लॉरी ने हॉर्न बजाया और बच्चियाँ ताली बजाती हुई बाहर चल दी और भाभी ने चाय ढाल कर मेरी तरफ बढ़ाई और बोली, अगर तुम जवान इतनी देर तक सोते रहोगे तो क्या करोगे। यानी कि बच्चे तो चाय पी कर चले गए, अख्तर जैसे ही उठे पीने के लिए चाय तो देख क्या रहे हैं कि रुकैया भाभी के जो बच्चे हैं वो पी रहे हैं, चाय ख़त्म कर रहे हैं। और उनकी जो छोटी बेटी है रेहाना, वो बोली कि चाचा जान हम लोग चाय ख़त्म कर चुके हैं, अब आप हमारी जूठी चाय पीजिए। उस तरह करके स्कूल की जो गाड़ी है वो आई और वो लोग पढ़ने के लिए चले आए। लेकिन Bhabhi jaan जो है चाय डालकर, यानी कि चाय का कप था उसमें चाय ढालकर और जो है अख्तर यानी कि अपनी देवर की तरफ बढ़ाई और बोली कि अगर तुम जवान इतनी देर तक सोते रहोगे तो क्या करोगे। तो अख्तर बोले कि शेर कहूँगा और क्या करूँगा। तो रुकैया भाभी बोली, और कुछ नहीं? भाभी मानी खेज़ अंदाज से मुस्कुराई। मैं कुछ झेप सा गया। भाभी की मुस्कुराहट बहुत दूर तक इशारे कर रही थी। फिर वह आहिस्ता से बोली, भाभी क्या बोली कि तुम्हारे भाईजान ठीक चार बजे उठ बैठते थे और चाय पीकर काम शुरू कर देते थे। शुरू में तो मुझे भी बड़ा ज़बर होता था, लेकिन आज सुबह उठने की आदत काम आ रही है। यानी कि ये अपने शौहर के बारे में, Bhabhi jaan जो है ना अपने देवर से अपने शौहर के बारे में बता रही थी कि तुम्हारे भाईजान जो है ना वो ठीक चार बजे उठ बैठते थे और चाय पीकर काम शुरू कर देते थे। पहले तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी, लेकिन अब सुबह उठने की आदत सी हो गई है। मैंने पलट कर देखा, भाभी की श्रृंगार मेज़ पर नन्हे भाई की खूबसूरत सी रंगीन तस्वीर रखी हुई थी। यानी कि अख्तर पलट कर देखे तो भाभी Bhabhi jaan का यानी कि रुकैया भाभी का जो श्रृंगार मेज़ था, श्रृंगार मेज़, वहाँ पर भाईजान का जो था यानी कि उनके भाई का एक खूबसूरत तस्वीर रखी हुई थी। वह मुस्कुरा रहे थे। उस तस्वीर के पास भाभी और बच्चों की तस्वीरें भी थी। अब श्रृंगार मेज नाम का था, उस पर बच्चों की किताबों का ढेर था और शायद एक कंघी के अलावा मेज पर श्रृंगार की कोई दूसरी चीज़ न थी। रुकैया भाभी उदास हो गई और बोली, अख्तर, न जाने तुम्हारे भाईजान आज किस हाल में हैं, देखो उनके मुकदमे का क्या होता है। ठीक है, आगे देखिए। हज़ार मील की दूरी पर मैंने उनके कोई काम भी नहीं आ सकती, चंद ही दिनों में उनके मुकदमे का फ़ैसला होने वाला है। यानी कि जो रुकैया भाभी के शौहर रहते हैं ना, वो जेल गए रहते हैं। तो वही बोल रही हैं रुकैया भाभी कि अख्तर, न जाने तुम्हारे भाईजान आज किस हाल में होंगे, देखो उनके मुकदमे का क्या हुआ। यानी कि उन पर मुकदमा चल रहा था, तो बोल रही हैं कि देखो उनके मुकदमे का क्या होता है, हज़ार मील की दूरी पर भी मैं उनके लिए कुछ नहीं कर पा रही हूँ, चंद ही दिनों में उनके मुकदमे का फ़ैसला आने वाला है, तो देखिए अब क्या होता है। भाभी जो हमेशा फूल की तरह हंसते और बुलबुल की तरह चहकते रहने की आदी थी, बिल्कुल उदास और चुप थी। लेकिन यकायक किसी के पाँव की चाँप सुनाई दी, फिर आवाज़ आई, मैं आ सकती हूँ? यानी कि अचानक किसी के पाँव की आवाज़ सुनाई दी और फिर वो कोई आ रहा था और बोला कि मैं आ सकती हूँ, यानी कि वो कोई लड़की थी। तो Bhabhi jaan बोली कि आ जाओ, और एक जवान सी लड़की कमरे में दाखिल हुई। यानी कि वो कोई लड़की आई थी और पूछ रही थी कि मैं आ सकती हूँ, तो Bhabhi jaan ने बुला लिया कि आ जाओ। और एक वो जवान लड़की थी जो कमरे में आई और भाभी ने देखते ही कहा, आओ शम्मी चाय पियो। यानी कि उस लड़की का नाम क्या था? शम्मी था। मैं आज शाम को तुम्हारे घर जाने वाली ही थी, बुन दिए तुमने स्वेटर, वही लेकर आई हूँ। ऊन बच गया था तो मैंने टोपी और मोजे भी बुन दिए। यानी कि शम्मी नाम की लड़की आई थी और यहाँ पर भाभी बोल रही हैं कि मैं आज शाम को तुम्हारे ही घर आने वाली थी, तुमने स्वेटर बुन दिए? तो शम्मी क्या बोली, वही लेकर आई हूँ, ऊन बच गया था तो स्वेटर के साथ साथ टोपी और मोजे भी बुन दिए हमने। बहुत अच्छा किया तुमने, लो चाय पियो। कौन बोला? तो Bhabhi jaan बोली, और चाय की प्याली लड़, लड़की के सामने बढ़ा दी, यानी कि शम्मी को दे दी। लड़की मेरी मौजूदगी में कुछ शर्मा रही थी और फिर बोली, मैं चाय पी चुकी हूँ, फिर भी पी लो, शर्माती क्यों हो? यह है मशहूर शायर अख्तर, तुम्हारे बड़े भाई हैं। मैं नाश्ता ख़त्म कर चुका था, उठकर खड़ा हुआ। यानी कि जब रुकैया भाभी शम्मी को चाय दी तो वो शर्माते हुए बोली कि मैं चाय पी चुकी हूँ। तो रुकैया भाभी बोली, फिर भी पी लो, कोई दिक्कत नहीं है। यह है मशहूर शायर अख्तर, यानी कि अपने भाभी अपने देवर से मिलवाई कि ये हमारे मशहूर शायर अख्तर हैं, तुम्हारे बड़े भाई हैं। मैं नाश्ता ख़त्म कर चुका था, यानी कि अख्तर बोल रहे हैं कि मैं नाश्ता ख़त्म कर चुका था और उठ खड़ा हुआ। भाभी में भाभी मैं ज़रा शहर से हुआ हूँ, यानी कि वो अख्तर जो है ना भाभी से बोला कि भाभी मैं ज़रा शहर होकर आता हूँ, ठीक है। तो भाभी बोली, जाओ, मुझे भी ज़रा अस्पताल जाना है, चलो शमी तुम भी साथ। यानी कि भाभी बोली कि जाओ और मुझे को भी अस्पताल में जाना है, शमी तुम हमारे साथ चलो। मैंने कमरे की खिड़की से भाभी को बंगले के अहाते से बाहर जाते देखा। उनके हाथ में दूध की वह बोतल थी जो बहुत देर से मेज़ पर रखी हुई थी। यह तो मुझे दो दिन के बाद मालूम हुआ कि भाभी के एक पुराने मुलाजिम की बेटी अस्पताल में है। दो महीने पहले उसके शौहर का इंतकाल हो गया था और उसके बच्चा पैदा हुआ है, उसका कोई भी देखने वाला नहीं है। भाभी खुद ही दोनों वक्त दूध की बोतल लेकर दो फरलांग पैदल जाती हैं और दूध पहुंचाती हैं और स्वेटर और मोज़े उसी बच्चे के लिए बुनवाए थे, क्योंकि सर्दी का मौसम शुरू हो रहा था और शमी उनके कॉलेज की एक गरीब तालिब इल्म थी जो सिर्फ उनकी मदद के सहारे पढ़ रही थी, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर समझ में आ गया होगा। मतलब कि अख्तर जो है ना, क्या देखे कि उनकी जो भाभी है रुकैया, वो हाथ में दूध का बोतल ले हुए किसी अस्पताल में जा रही थी। उनको मालूम हुआ कि दो दिन के बाद उनको मालूम हुआ था अख्तर को कि भाभी एक उनकी पुराने मुलाजम की बेटी जो है ना अस्पताल में थी, दो महीने पहले ही उनके शौहर का इंतकाल हो गया था और उसका बच्चा पैदा हुआ था और उसी वजह से वो सुबह शाम दोनों टाइम जो है ना दूध का दूध ले जाकर पहुंचाती थी। और यहाँ तक कि जो स्वेटर बुनवाई थी शम्मी से, वो उसी बच्चे के लिए बनवाई थी क्योंकि ठंडी स्टार्ट होने वाला था, ठीक है। भाभी से मेरी सिर्फ दूसरी या तीसरी मुलाकात थी, अलबत्ता ख़त व किताबत बहुत ज़्यादा थी। यानी कि यहाँ पर अख्तर बोल रहे हैं कि Bhabhi jaan से मेरी सिर्फ दूसरी या तीसरी मुलाकात थी, लेकिन ज़्यादातर ख़त पर ही बातें होती थी, ख़त में ही बातें होती थी। लेकिन तीन दिन साथ रहकर मालूम हुआ कि वह आदमी नहीं मशीन थी। सुबह उठकर काम शुरू कर देती और उनका ज़माना भी बिल्कुल बदल चुका था। कभी चार पांच नौकर और मामाएँ होती थीं, अब उनके पास सिर्फ एक नौकर था जो बाज़ार से सौदा लाता था और खाना भी पकाता था। फिर रुपयों की भी बड़ी तंगी थी। पहले वह हज़ारों रुपए माहवार अपने शौक़ पर ख़र्च कर दिया करती थी। अब चार सौ रुपये माहवार पर एक कॉलेज में लेक्चरर थी और पचास रुपये माहवार एक लड़की को पढ़ाने के लिए मिलते थे। याद रखिएगा यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, यहाँ पर अख्तर बोल रहे हैं कि मैं तो ज़्यादा मुलाकात भी नहीं किया हूँ रुकैया भाभी से, लेकिन तीन चार दिन साथ रहकर मालूम होता है कि वो आदमी नहीं मशीन थी। सुबह उठकर काम शुरू कर देती थी और उनका ज़माना भी बदल चुका था। कभी एक ज़माना था कि उनके घर में चार पांच नौकर हुआ करते थे, ठीक है। अब उनके पास सिर्फ एक नौकर था जो कि बाज़ार से जाकर सब्जी वगैरह करता, सौदा सुल्फ करता और लाकर वो भी खाना पकाता था। और फिर रुपए की भी तंगी हो गई थी। पहले जो है ना भाभी हज़ारों रुपए अपने शौक़ को पर खर्च कर दिया करती थी, लेकिन अब चार सौ रुपये उन्हें माहवार पर एक कॉलेज में में उनको क्या मुलाजिम, मुलाजमत मिल गई थी। यानी कि यहाँ पर देखिए मैं लिख दी हूँ, कॉलेज में लेक्चरर के तौर पर वो नौकरी कर रही थी, जिस और ये नौकरी करने की वजह से इनको चार सौ रुपये महीना मिलता था और एक लड़की को ये ट्यूशन पढ़ाती थी और ये ट्यूशन पढ़ाने की वजह से इनको पचास रुपया मिलता था, यानी कि कुल आमदनी वही साढ़े चार सौ। तो वही यहाँ पर लिखा गया है कि चार सौ रुपये माहवार पर एक कॉलेज में लेक्चरर थी और पचास रुपये माहवार एक लड़की को पढ़ाने के लिए मिलते थे। ले देकर यही आमदनी थी, यानी कि साढ़े चार सौ, और ख़र्च अपनी जगह पर, बल्कि कुछ ज़्यादा ही, यानी कि जितना इनका मंथली इनकम था ना, जितना इनको महीना मिलता था, उससे कई ज़्यादा इनका खर्चा हो जाता था। अपने और बच्चों का खर्च होता तो किसी तरह पूरा हो जाता, लेकिन वह भी बढ़ गया था। बच्चों और अपनी ज़रूरतों के अलावा एक मुस्तकिल रकम उन्हें हर महीना मज़दूरों और तालिब इल्मों के अंजुमनों को देना पड़ता था, यानी कि मज़दूरों और तालिब इल्मों का जो अंजुमन था वहाँ पर भी ये दिया करती थी। कॉन्फ्रेंसों और जलसों में शिरकत के लिए किराया अदा करना पड़ता था। कई गरीब लड़कियाँ सिर्फ उनकी मदद से पढ़ रही थीं, यानी कि यहाँ तक कि इतनी गरीब, मतलब पैसों की तंगी होने के बावजूद भी रुकैया भाभी जो है ना वो बहुत सारी लड़कियों का तालीम का खर्च उठाया करती थी, यानी कि बहुत सारी गरीब लड़कियाँ जो है ना इनकी मदद से पढ़ रही थी। भाईजान की जब शादी रुकैया भाभी से हुई थी तो हम लोगों का आम ख्याल था कि यह शादी कामयाब नहीं हो सकती। एक तरफ भाईजान थे जिन्हें ऐसी सियासत से शौक़ था जो बार बार उन्हें जेल भिजवाया करती थी, और दूसरी तरफ Bhabhi jaan थी जो नाज़ों की पाली थी और ऐसी माहौल में बढ़कर जवान हुई थी जिसमें अपनी ही ज़ात सब कुछ होती है। और हम लोगों ने शादी की खबर सुनते ही सोच लिया था कि भाभी जिस तरह अभी मैके में शान से रहती हैं और रहा करेंगी और भाई जान जेल में रहेंगे। बाज़ों का तो यह ख़्याल था कि भाईजान भी सियासत के चक्कर से निकलकर बैरिस्ट्री करेंगे और अपनी आलीशान कोठी में शान की ज़िंदगी गुजारेंगे या फिर आराम कुर्सी वाली सियासत चलेगी और किताबों की बातें दोहराएंगे, लेकिन सबका ख्याल गलत निकला। भाईजान ने रुकैया भाभी को अपने रंग में जल्द ही रंग दिया और वह कदम ब कदम साथ चलने लगी। और शादी के बाद जैसे ही भाईजान गिरफ़्तार हुए और उन्हें दो साल की सज़ा हुई, Bhabhi jaan ने अपने लिए राह तलाश कर ली। बीए वह पहले ही कर चुकी थी, जल्द ही तैयारी करके एमए कर लिया और कॉलेज में लेक्चरर हो गई और इकलौती बच्ची की देखभाल में लग गई। ठीक है, दो साल के बाद जब फिर भाईजान जेल से आए तो अपनी सरगर्मियों में रहें और Bhabhi jaan काम करती रहीं। फिर दो बच्चे और हुए और वह उन्हें पालती रही। अब भाईजान तीन साल से नज़रबंद थे और उन पर मुकदमा चल रहा था, यानी कि दो साल के लिए पहले उनको जेल जाना पड़ा था और फिर निकले तो कुछ दिन थे साथ में और उनके दो और बच्चे हो गए, यानी कि इनकी टोटल तीन बच्चे थे रुकैया भाभी के। और फिर इनको नज़रबंद कर दिया गया तीन साल, यानी कि अब भाईजान जो है ना तीन साल से नज़रबंद थे और उन पर मुकदमा भी चल रहा था। तो Bhabhi jaan बेशुमार जिम्मेदारियों और गम का बोझ उठाए फिरती थी। ठीक है, आगे देखिए लिखा गया है, लेकिन उनका चेहरा कभी मैला नहीं होता, बल्कि ऐसा मालूम होता था कि वो अपने गम को अपने लिए मुसर्रत समझने लगी हैं और गम में भी खुशी का पहलू निकाल ही लेती हैं। वह सवेरे सवेरे उठती, बच्चों को नहलाती, उनके कपड़े बदलती, खुद नहा धोकर तैयार हो जाती, बच्चों को खिला पिलाकर सात बजे स्कूल भेज देती। फिर मिलने वालों का सिलसिला शुरू होता। तरह तरह के लोग उनसे मिलने के लिए आते और तरह तरह के फरमाइशें करते। कोई उनसे मुलाजमत के लिए सिफारिश करने को कहता, कोई किसी काम, कोई किसी और काम के लिए। सब आदमी उन्हें बड़े आदमी की बीवी और बहू समझते थे। कोई यह नहीं समझता था कि Bhabhi jaan का ताल्लुक़ अब बड़े लोगों से सिर्फ छोटे लोगों की वजह से रह गया है। वह बड़े लोगों के पास सिर्फ सिफारिशें लेकर जाती हैं, वरना बड़े लोगों से अब उन्हें दूर का भी कोई वास्ता नहीं। भाभी कॉलेज जाती और वहाँ भी पढ़ाने के अलावा हर लड़के के मामलात में दिलचस्पी लिया करती थी। कॉलेज से आकर पाबंदी के साथ कई कई ख़त रोज़ लिखती और उन्हें डाक में डलवाती। आमतौर पर यह ख़ुतूत नए लिखने वालों के नाम होते थे जो हर रोज़ उन्हें ख़त लिखा करते थे। Bhabhi jaan ने महज दिल बहलाने के लिए दिल बहना दिल बहलाने और वक्त काटने के लिए लिखना शुरू किया था। यानी कि Bhabhi jaan जो है ना वो अपना दिल बहलाने के लिए कौन सा काम किया करती थी, तो ख़ुतूत लिखा करती थी। याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मगर वह बहुत अच्छा लगने लगी लगी थी और नए लिखने वाले उनसे मशवरे तलब करते थे, यानी कि जो नए ख़त लिखने वाले थे वो इनसे मशवरे लिया करते थे। और वह बड़ी मेहनत, वो बड़े ही मोहब्बत के साथ उनके खुद उनके ख़ुतूत यानी कि उनके ख़तों का जवाब दिया करती। इस तरह के नए लिखने वाले न तो गलतफहमियों का शिकार होकर बहक जाए और ना उनकी दिल शकनी हो। फिर वह शाम को एक जगह ट्यूशन पढ़ाने चली जाया करती थी, यानी सुबह जागने के बाद से सोते वक्त तक काम आदमी का है, मशीन मालूम होती थी। उनके ख़त लिखने के शौक़ से तंग आकर मैंने कहा, भाभी आपने क्या अल्त पाल रखी है, कॉलेज में तो सर खपाती ही हैं और घर पर भी एक कॉलेज बना रखा है। भाभी बड़े बाव बावकार अंदाज में मुस्कुराई और बोली, अख्तर इन नए लिखने वालों को कैसे भूल सकती हूँ, यह तो हमारे मुस्तकबिल की उम्मीदें हैं। अगर मैं उन मैं इन पौधों पर ज़ोर मैं इन पौधों पर रोज़ छिड़काव नहीं कर सकती तो उनकी खिदमत नहीं कर सकती कि उनमें फूल लगे और सारा बाग महक उठे, तो कम से कम जो कुछ कर सकती हूँ वह तो करना ही चाहिए। ये बात जो है ना रुकैया भाभी बोली।
इस जवाब के बाद कुछ और बोलने की गुंजाइश ही नहीं थी। मैं चुप रहा। एक दिन शाम के वक्त वही लड़की शम्मी उनके पास आई। वह बहुत उदास थी। वह कुछ कहना चाहती थी, लेकिन फिर भी नहीं कह सकती थी। बार बार उसके होंठ कांप रह कांप कर रह जाते थे और ऐसा मालूम होता था कि अब वह रो देगी। भाभी ने हस्ब आदत उसे बिठाया और बातें की। फिर आने की वजह पूछी तो वह कुछ भी न बोली। भाभी जितने इसरार के साथ पूछती, मालूम होता कि उसके होंठ उतनी ही शिद्दत के साथ आपस में चिपकते जाते। आखिर वह कुछ न बोल सकी तो भाभी ने उसे एक पकड़ा और सोने के कमरे में ले गई। दरवाज़ा अंदर से बंद किया और पूछा कि क्या बात है, लेकिन शमी कुछ बताने के बदले रोने लगी और भाभी के चुप कराने पर भी वह रोती गई। और बड़े देर के बाद भाभी के डांटने पर उसने बताया कि दूसरे ही दिन उनके, उसके भाई के एमए की फ़ीस दाखिल करनी है और रुपए का इंतज़ाम नहीं हो सका है। अब वह इस बात पर शर्मिंदा थी कि भाभी उसके कॉलेज का खर्च देती हैं, अब वह भाई के लिए फ़ीस मांगे, लेकिन दूसरा कोई और ऐसा हमदर्द भी न था जिसके सामने वह अपने दिल का बोझ हल्का करती, और वह सिर्फ अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए उनके पास आई थी। भाभी ने बड़ी मोहब्बत से शम्मी के गाल पर एक चपात लगाई और बोली, पगली, इसमें रोने की क्या बात थी, आखिर इसमें शर्माने की क्या बात है। हम लोग इसी तरह तो एक दूसरे से कहकर अपना दुख दर्द हल्का कर सकते हैं। ये कहकर उन्होंने अलमारी खोली और छोटी छोटी सोने की दो चूड़ियाँ लाकर शम्मी के हाथ पर रख कर बोली, ले जाओ, इसे बेचकर तुम्हारा भाई फीस अदा कर सकेगा। शम्मी शायद गरजाती, लेकिन भाभी ने उसे संभाल लिया और उसकी पेशानी चूम ली और बोली, शम्मी, सदा ऐसे ही ज़माना नहीं रहेगा, दिन बदलेंगे, जाओ सवेरे चली जाओ, फिर अंधेरा हो जाएगा। शम्मी चूड़ियों को लेकर चली गई। यह चूड़ियाँ वह थी जो दो दिन पहले Bhabhi jaan ने नन्ही रेहाना के लिए बड़ी मुश्किल से पैसा बचाकर बनवाई थी और जिसे रेहाना ने सिर्फ एक बार पहना था। तो वही बात बताया गया है। मुझे पता है कि आप लोग को समझ में आ भी गया होगा, लेकिन एक बार अपने ज़ुबान से बता दे रही हूँ। देखिए, जब वो शमी नाम की लड़की आई तो बहुत ज़्यादा उदास थी, ऐसा लग रहा था उसे, उसके चेहरे को देखकर लग रहा था कि अब वो रो देगी। Bhabhi jaan बार बार पूछती रही कि आखिर क्या बात है बताओ, तो वो नहीं बता रही थी। तो रुकैया भाभी हाथ पकड़ी शम्मी का और घर में लेकर दरवाजे द, कमरे के अंदर लेकर चली गई और दरवाज़ा बंद कर दी और तब पूछी कि आखिर बात क्या है बताओ, तो शम्मी नहीं बता रही थी। अब वहाँ पर वो फुट फुट कर रोने लगी। तो Bhabhi jaan ने डांट लगाई शम्मी को, तब जाकर शम्मी ने बताया कि मेरे भाई की कॉलेज की फ़ीस भरनी है, एमए की फ़ीस भरनी है और कल आखिरी तारीख है।
और पैसे का कोई इंतज़ाम नहीं है, मैं सिर्फ आपके पास आई थी दिल का बोझ हल्का करने के लिए, ठीक है। तो Bhabhi jaan क्या की, वो बोली कि पगली इसमें रोने की क्या बात है, बस इतनी सी बात है, इस इस दुनिया में इंसान ही तो इंसान के काम आता है। और वो क्या की, अपनी बेटी जो उनकी बेटी थी रेहाना, उसकी दो छोटी छोटी चूड़ियाँ रखी हुई थी, वो अलमीरा में से निकाली और ले जाकर शम्मी के हाथ में दे दी और बोली कि लो इसे बेचकर जो भी पैसा मिलेगा तुम अपने भाई की फ़ीस भर देना, ठीक है। और वो जो दो दो सोने की छोटी छोटी चूड़ियाँ थी ना, वो बहुत ही मुश्किल से Bhabhi jaan ने पैसे बचा कर बनवाए थे अपने बेटी के लिए, और जिसे रेहाना ने सिर्फ एक बार पहना था। तो वही यहाँ पर बात बताई गई है। चूड़ियाँ देकर Bhabhi jaan बहुत खुश थी, जैसे उनके दिल से पहाड़ जैसा कोई बोझ उतर गया हो। देखिए कितनी इन, इनका कितना बड़ा दिल है। और इसी वजह से Bhabhi jaan को जो है ना इस कहानी का मेन कैरेक्टर बनाकर लोगों को ये बताया गया है कि यहाँ पर Bhabhi jaan वो चिराग हैं, वो जलती हुई शम्मा है जो कि खुद जल रही जलती हैं, पिघलती हैं, लेकिन दूसरों को रोशन करती हैं, यानी कि दूसरों को सुख पहुंचाती हैं, दूसरों के दुख और दर्द में हमेशा साथ आती हैं, साथ देती हैं। आप यूँ कह सकते हैं कि मैं चार दिनों से उनके पास था। कौन बोल रहे हैं? अख्तर बोल रहे हैं कि मैं चार दिनों से उनके पास था और एक ज़रूरी काम के सिलसिले में उनसे मशवरे करने आया था, लेकिन उनकी मसरूफ़ियत और परेशानियाँ देखकर न मौका मिला और न हिम्मत हो सकी, और मैंने सोच लिया कि भाभी से बग़ैर कोई मशवरा किए और मदद मांगे वापस चला जाऊंगा। कौन बोल रहे हैं? ये अख्तर ही बोल रहे हैं। हालांकि मैं अच्छी तरह जानता था कि सिर्फ वही ऐसी आदमी थी जो इस सिलसिले में मेरी मदद कर सकती थी। मतलब कि अख्तर को कोई सिलसिले में मशवरे लेने के लिए Bhabhi jaan से आए थे, लेकिन Bhabhi jaan काफ़ी बिजी थी और उनकी परेशानी देखकर इनको मौका ही नहीं मिला। अब ये सोच लिए थे कि मैं बिना Bhabhi jaan से मशवरे लिए और मदद मांगे ही वापस चला जाऊंगा। हालांकि अख्तर जानते थे कि इस सिलसिले में Bhabhi jaan ही ऐसी आदमी थी, ऐसी औरत थी जो उनकी मदद कर सकती थी, ठीक है। लेकिन मैंने फ़ैसला कर लिया है कि उनसे हरगिज़ नहीं कहूँगा। अख्तर फ़ैसला कर लिए रहते हैं कि मैं उनसे बिल्कुल भी अपनी बातें, अपना जो परेशानी, अपना जो सिलसिला है वो उन्हें नहीं बताऊंगा। तो आखिर भाभी ने खुद ही पूछ लिया कि तुम चार दिनों से आए हो लेकिन कोई बात तक नहीं की। मैंने कह दिया मैं सिर्फ टहलने और आपसे मिलने आ गया था भाभी। यानी कि Bhabhi jaan जो है ना वो खुद पूछी कि चार दिनों से आए हो लेकिन कोई बात तक नहीं की। तो अख्तर बोले क्या कि मैं सिर्फ टहलने और आपसे मिलने आया था भाभी। तो फिर रुकैया भाभी बोली कि और तुम्हारी शादी का क्या हुआ, सुना है तुम तुम में और तुम्हारे घर वालों में शादी के मसले पर सख्त इख्तलाफ हो गया है। यानी कि भाभी खुद बोली कि तुम्हारी शादी का क्या हुआ, सुना है तुम में और तुम्हारे घर वालों में शादी को लेकर, शादी के मसले पर सख्त इख्तलाफ हो गया है। तो अख्तर बोले जी हाँ, शादी करने का मतलब है कि या तो मैं अम्मी के पसंद के मुताबिक एक अहमक लड़की से शादी कर लूँ या फिर चुप बैठा रहूँ। तो यहाँ पर रुकैया भाभी बोली और वह जमीला, तुम तो जमीला से शादी करना चाहते थे ना? ये भाभी खुद अपने आप से ही बोल दी। तो अख्तर बोले कि अब भी चाहता हूँ, लेकिन अम्मी ने कह दिया है कि जमीला उस घर में बहू बनकर दाखिल नहीं हो सकती। ठीक है, तो रुकैया भाभी बोली यह तो बहुत बड़ा जुल्म है। तो अख्तर बोले है तो, लेकिन क्या किया जाए, बहुत से जुल्म बर्दाश्त करने पड़ते हैं। तो ये सुनकर रुकैया भाभी बोली कि तो अपनी अम्मी की पसंद से शादी कर लो फिर। तो अख्तर बोले यह भी तो नहीं कर सकता मैं। तो रुकैया भाभी बोली तो फिर क्या सोचा है? तो अख्तर ये बात सुनकर बोले शादी तो जमीला से ही करूँगा और घर छोड़ दूँगा, मैंने फ़ैसला कर लिया है। तो रुकैया भाभी बोली तो फिर बिस्मिल्लाह कीजिए, ब्याह कर ले आइए और यहाँ मेरे साथ रहेगी, मैं भी अकेली हूँ। ये बात सुनकर अख्तर बोले उफ़, भाभी के ये जुमले सुनकर मेरा सर चकरा गया। यह औरत है या अज़्म व, व हिम्मत का स्तून, हर रोज़ एक नया बोझ अपने लिए बढ़ाए जाती हैं। खुद अपनी ज़रूरतों और ज़िम्मेदारियाँ क्या कम है, मगर हिम्मत है, और सिर्फ हिम्मत के सहारे शौहर की दूरी और नज़रबंदी का गम हंस हंस कर भुलाए जाती हैं। मैंने सोच समझ कर जवाब दिया, मैं भी यही सोच रहा था, लेकिन अभी देर होगी भाभी, जमीला बीमार है अभी। जमीला बीमार नहीं थी, बिल्कुल अच्छी थी, लेकिन अगर मैं यह नहीं कहता तो वह फिर ज़िद पर आ जाती। हालांकि हकीकत यह थी कि मैंने फ़ैसला किया था कि भाभी से मशवरे करने के बाद ही जमीला से शादी कर लूँगा और उसे उनके पास रख कर कहीं तलाश रोज़गार में निकल जाऊँगा। ठीक है, तो I hope आप लोगों को यहाँ पर समझ में आया होगा। एक बार फिर से बता देना चाहती हूँ ताकि और बेहतरीन तरीके से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। यहाँ पर जो है भाभी बोली मतलब कि तुम अपनी अम्मी के पसंद से शादी क्यों नहीं कर लेते हो? तो अख्तर बोले कि ये भी तो मैं नहीं कर सकता हूँ। तो भाभी बोली थी कि तो फिर क्या सोचे हो? तो अख्तर बोले कि मैं तो शादी जमीला से ही करूँगा और घर छोड़ दूँगा। तो ये बात सुनकर Bhabhi jaan जो है ना वो बोली कि तो फिर बिस्मिल्लाह कीजिए, ब्याह करके लेकर चले आओ हमारे पास, यहाँ मेरे साथ रहेगी और मैं भी तो अकेले हूँ। तो ये बात सुनकर जो है ना अख्तर वो शॉक्ड हो गए। उफ, भाभी के ये जुमले सुनकर उनका जो है ना सर चकरा गया, क्योंकि ये औरत है या अज़्म व हिम्मत का सुकून, हर रोज़ एक नया बोझ ले बोझ ले लेती हैं। इनकी ज़िम्मेदारी और इनकी परेशानियाँ कम हैं कि और भी ज़िम्मेदारियाँ उठाने के लिए तैयार हो जाती हैं। सिर्फ हिम्मत के सहारे शौहर की दूरी और नज़रबंदी का गम हंस हंस कर भुलाए जाती हैं। और मैं ये सोच समझ कर यहाँ पर अख्तर जवाब दिए कि मैं भी यही सोच रहा था, लेकिन अभी देर होगी भाभी, जमीला बीमार है अभी। ये झूठ बोल दिए अख्तर कि जमीला भी बीमार है, नहीं तो अगर सही बता देते कि जमीला ठीक है तो फिर भाभी जिद करने लगती कि जाइए शादी करके और लाकर यहाँ पर रख दीजिए, ठीक है। इस वजह से अख्तर झूठ बोल दिए कि जमीला भी बीमार है, ठीक है। और बोले कि मतलब यहाँ पर आगे लिखे हैं अख्तर कि जमीला बीमार नहीं थी, बिल्कुल अच्छी थी, लेकिन अगर मैं यह नहीं कहता तो वह फिर ज़िद पर आ जाती, भाभी जी, Bhabhi jaan जो है ना वो ज़िद पर आ जाती। हालांकि हकीकत यह थी कि मैंने फ़ैसला किया था कि भाभी से मशवरे करने के बाद ही जो जमीला से शादी करूँगा, यानी कि अख्तर जो है ना यही फ़ैसला किए थे कि भाभी से मशवरे लेने के बाद ही जमीला से शादी करेंगे, और इसी बात का मशवरा लेने के लिए वो Bhabhi jaan के पास आए थे और चार दिन हो गए थे। तो भाभी तो अपने आप से ही पूछ ली। तो यहाँ पर बता दिए कि मशवरे करने के बाद ही जमीला से शादी कर लूँगा और उसे उनके पास रखकर कहीं तलाश रोज़गार में निकल जाऊँगा, यानी कि शादी करने के बाद जमीला को उनके पास रख दूँगा और बाकी मैं नौकरी करने के लिए निकल जाऊँगा। भाभी जमीला की बीमारी की खबर सुनकर बहुत अफसोस करने लगी और बोली, सचमुच जमीला बहुत प्यारी लड़की है। फिर मैं बाहर चला गया और सोचा कि रात की गाड़ी से चला जाऊंगा। चार बजे वापस आया तो देखा कि Bhabhi jaan बहुत उदास बैठी हैं। उनके हाथ में एक तार है जिसको हाथ में लिए हुए बस देखती जा रही हैं। उनके चेहरे का गोरा रंग बिल्कुल सांवला हो हुआ था। मैं चुपचाप उनके पास जाकर बैठ गया और पूछा, तार कैसा है Bhabhi jaan? यानी कि श्रृंगार बॉक्स, उनका जो श्रृंगार का सामान था, मतलब कि श्रृंगार करने वाला जो मेज़ होता है ना, वहाँ वही मेज़ पर वो बैठी हुई थी, सर रखकर बहुत ज़्यादा उदास थी। उनका गोरा रंग जो है ना सांवला हो गया था और उनके हाथ में एक तार था, मतलब कि एक कागज़ था, लिफाफा आप यूँ कह सकते हैं कि। तो वो जाकर अख्तर पूछे कि तार कैसा है Bhabhi jaan? तो Bhabhi jaan जो है ना बोली अख्तर, और जो तार है ना हाथ में उनका जो कागज़ था वो अख्तर को दे दी। Bhabhi jaan ने तार मेरे हाथ में दे दिया, मतलब कि जैसे ही जाकर बैठे अख्तर और बोले कि तार कैसा है Bhabhi jaan, तो वो बोली अख्तर, और तार हाथ में दे दी, ठीक है। और मेज़ पर सर रखकर फूट फूट कर बच्चों की तरह रोने लगी। मैंने तार पढ़ा, यानी कि वो जो कागज़ ली थी वो मैंने पढ़ा। भाईजान को चार साल की सज़ा हो गई थी। मैंने कुछ देर के बाद बमुश्किल कहा, Bhabhi jaan सब्र कीजिए, अभी तो आपको ऐसे इम्तहानों की मंजिल से और भी गुज़रना बाकी है। यानी कि उनके जो शौहर है, Bhabhi jaan के शौहर, उनकी जेल, उनका जो मुकदमा चल रहा था उन पर, तो मुकदमा का फ़ैसला आ गया और उनको चार साल की सज़ा हो गई थी, यानी कि और भी सज़ा बढ़ा दी गई उनकी। तो यही देखकर जो है ना, वही जो लिफाफा मिला था, कागज़ मिला था, तो वो हाथ में पकड़ी हुई थी और ये ख़बर सुनकर वो उदास थी। और फिर जब अख्तर आए और पूछे कि तार कैसा है Bhabhi jaan, तो फिर वो फूट फूट कर रोने लगी, हाथ तार में देकर, तार हाथ में देखकर, ठीक है, फूट फूट कर रोने लगी। तो ये अख्तर पढ़े थे, उन्हें पता चला कि भाईजान को चार साल की सज़ा हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ देर के बाद बमुश्किल, यानी कि मुश्किल के साथ जो है अब Bhabhi jaan रो रही थी तो उनको मनाना भी बहुत मुश्किल का काम था, क्योंकि वो इतनी हिम्मत वाली थी कि रोती नहीं थी किसी भी चीज़ को लेकर, मतलब कितना भी बड़ा मुश्किल क्यों ना आ जाए वो हिम्मत के साथ सामना करती थी। लेकिन उनके लिए वो जो वक्त था, मतलब कि अपने शौहर को ही देखना कि चार साल की सज़ा और बढ़ा दी गई है, उस उन, उस वक्त उनकी हिम्मत थोड़ी टूट सी गई थी। तो वही मुश्किल के साथ जो है ना अख्तर Bhabhi jaan से बोले कि Bhabhi jaan सब्र कीजिए, अभी तो आपको ऐसे इम्तहानों की मंजिल से और भी गुज़रना बाकी है, ठीक है। तो जैसे ही अख्तर बोले ना तो और Bhabhi jaan को जैसे सुकून आ गया, मतलब जैसे ही ये बोले तो Bhabhi jaan को जैसे सुकून आ गया और वह उठ बैठी और बोली, ठीक कहते हो अख्तर, मैं अगर परेशान हुई तो बच्चे और परेशान हो जाएंगे। देखिए अपने आप से ही वो संतुष्टि ले रही हैं, बहुत बड़ी बात है, बहुत ही ज़्यादा हिम्मत वाली थी Bhabhi jaan. जैसे ही ये बोले हैं अख्तर की Bhabhi jaan सब्र कीजिए, अभी तो आपको ऐसे इम्तहानों की मंजिल से और भी गुजरना बाकी है। और भाभी को जैसे सुकून सा आ गया और वह उठ बैठी और बोली, ठीक कहते हो अख्तर, मैं अगर परेशान हुई तो बच्चे और भी ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। और इतना कहकर वह उठी और मुंह हाथ धोने चली गई। जब वापस आई तो मालूम होता था कि बस एक लहर थी जो आई और गुज़र गई। लेकिन हम लोग जितनी देर तक चाय पीते रहे, भाभी की नज़र बार बार पुराने सिंगार मेज़ पर रखी भाईजान की तस्वीर का तवाफ़ करती रही। यानी कि जितनी देर तक ये लोग चाय पी रहे थे, भाभी की नज़र बार बार उनका जो श्रृंगार का मेज़ था वहाँ पर उनके शौहर की फ़ोटो रखी हुई थी, यानी कि अख्तर के भाईजान की फ़ोटो रखी हुई थी, तो उसको बार बार देख रही थी। उसी वक्त उन्होंने बताया कि उनके पासपोर्ट की दरख्वास्त नामंजूर हो गई है, यानी कि पासपोर्ट का जो एप्लीकेशन दिया गया था वो मंजूर नहीं हुआ है, यानी कि नामंजूर हो गई है। और उसी रात उन्हें दिल्ली जाना बहुत ज़रूरी है, यानी कि उसी रात को Bhabhi jaan को दिल्ली जाना ज़रूरी था। तो उसी रात Bhabhi jaan दिल्ली चली गई और मैं भी वापस हो गया। रात के सन्नाटे में रेल गुज़रती जा रही थी और मुझे ऐसा मालूम होता था कि अंधेरी रात में Bhabhi jaan मुझे रोशनी दिखा रही थी। रेल तेज़ी के साथ गुजर गुजरती जा रही थी और मेरे दिल में नए इरादे, नए हौसले पैदा हो रहे थे, नई उम्मीदें और नई उमंगें जाग रही थी, ठीक है। और यहीं पर ये कहानी का दी एंड हो जाता है। Bhabhi jaan Bhabhi jaan जो है ना चली जाती हैं दिल्ली और ये वापस चले आते हैं। रेलगाड़ी में बैठते हैं और जैसे जैसे रेलगाड़ी आगे बढ़ती है, अंधेरी रात में Bhabhi jaan मुझे रोशनी दिखा दिखाते जा रही थी। यानी कि मतलब कि उनकी बातें और उनका जो दिन भर का रोज़मर्रा की जो एक्टिविटी थी उससे अख्तर को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिला था, ठीक है ना। मेरे दिल में नए नए इरादे, नए नए हौसले, मतलब कि वो एक ऐसी मूरत थी मोटिवेशन की कि उनको देख कर ही मोटिवेशन आ जाता था। नए हौसले, नई उम्मीदें, नए उमंग पैदा हो जाती थी इंसान के अंदर, ठीक है। तो ये Bhabhi jaan की क्वालिटी, मतलब Bhabhi jaan के बारे में सारा, मतलब उनकी कहानी यहाँ पर इस चैप्टर में बताई गई है। तो I hope आप लोगों को Bhabhi jaan नाम का ये Afsana एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आया होगा। फाइनली ये कहानी का दी एंड हो गया, बस इतना ही तक कहानी था, कहानी का दी एंड हो गया। और यहाँ पर दूसरा चैप्टर भी हम लोग कंप्लीट कर लिए, चैप्टर नंबर वन भी कंप्लीट और चैप्टर नंबर टू भी कंप्लीट। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो पीडीएफ की अगर बात की जाए तो पीडीएफ बस इसी को पीडीएफ के फॉर्म में क्रिएट करके टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले भी लेते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और नहीं तो इसी चीज़ को तो पीडीएफ में दिया जाएगा, तो आप लोग पीडीएफ भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। टेलीग्राम चैनल जो है आप लोग जानते भी होंगे, Gyapan academy ऑफिशियल, अगर नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, तो आप लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। नहीं तो आपके मोबाइल में अगर टेलीग्राम ऐप है तो सर्च कीजिए Gyapan academy ऑफिशियल, तो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल दिख जाएगा, वहाँ से भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों को इसी चीज़ का जो आप लोग स्क्रीनशॉट लेंगे बस उसको पीडीएफ में क्रिएट करके टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। तो आप चाहे पीडीएफ लें या फिर स्क्रीनशॉट लें, मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ और कहती रहूँगी कि जो कुछ भी आप स्क्रीनशॉट लेते हैं या फिर पीडीएफ में लेते हैं उसका जीरोक्स करवा कर निकलवा लीजिएगा, ताकि आप लोग कभी भी उसे उठाकर रिवीजन कर सकें, अंडरलाइन करके, हाईलाइट करके प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है ना। तो चलिए ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से शुरुआत के दो चैप्टर कंप्लीट, यानी कि पहला और दूसरा चैप्टर कंप्लीट हो गया और फाइनली वीडियो का भी दी एंड हो गया। तो अगर आप लोगों को मैं जो कुछ भी समझाई हूँ समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट में लिख कर बताएं, और वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे, फटाफट लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन, चारों तरफ शेयर कर दीजिए और हो सके तो स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।